News World India पर आपका स्वागत है। मैं आपके साथ Kavendra Chauhan हूं। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। uttar pradesh के मुख्यमंत्री और गोरक्षा पीठाधीश्वर योगी आदित्यनाथ ने गुरु गोरखनाथ महाराज को पहली खिचड़ी चढ़ाई। उसके बाद कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए कतारबद्ध लाइन से श्रद्धालुओं ने भी बाबा को खिचड़ी चढ़ाई है।
से बधाई देता हूं, अपनी शुभकामनाएं देता हूं। मेरी सबसे अपील है कि हमारी आस्था है, लेकिन आस्था के साथ साथ हमें वर्तमान परिप्रेक्ष्य में कोरोना महामारी को भी देखना है। कोरोना महामारी में सतर्कता और सावधानी अत्यंत आवश्यक है। ये सतर्कता और सावधानी इस सदी की सबसे बड़ी महामारी से बचाव का सर्वोत्तम उपाय है। सार्वजनिक स्थानों पर जाते हुए हम मास्क जरूर धारण करें। बीमार, कमजोर इम्यूनिटी के लोग, गर्भवती महिलाएं, बच्चे और बुजुर्ग भीड़भाड़ वाले स्थानों पर जाने से बचें। अनावश्यक न हो तो घर के बाहर न निकलें। घर में भी मास्क धारण करेंगे तो उनको स्वास्थ्य के लिए उत्तम उपाय होगा। वैक्सीन की दोनों डोजेज ले लें। 60 साल से ऊपर के कोमोर्बिड, हेल्थ वर्कर और कोरोना वॉरियर्स के लिए प्रिकॉशन डोज भी उपलब्ध कराई गई है और लोग ले रहे हैं। वैक्सीनेशन इसकी सुरक्षा का एकमात्र उपाय भी बताया गया है। हर व्यक्ति ये वैक्सीन जरूर लें। किसी के गुमराह या भ्रांति पैदा करने वाले कुतर्कों में न पड़ करके हमें सुरक्षा उपाय के रूप में इसे जरूर लेना चाहिए। आज के इस अवसर पर मैं सभी से इस बारे में अपील करूंगा।
हरिद्वार महालक्ष्मी व्यापार मंडल ने लोहड़ी पर्व धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ रेलवे रोड पर मनाया। इस दौरान सभी नवनियुक्त पदाधिकारियों सहित जिला और शहर व्यापार मंडल के वरिष्ठ पदाधिकारी मौजूद रहे। इस कार्यक्रम का सफल संचालन संयोजक सुनील तलवार की तरफ से किया गया। इस मौके पर सभी व्यापारियों को मूंगफली, रेबड़ी, गजक प्रसाद के रूप में बांटी गई।
देखिए, ये महालक्ष्मी व्यापार मंडल की ओर से ये लोहड़ी पर्व मनाया गया। ये अब तक के इतिहास में पहली बार ये इस तरह का आयोजन किया गया है महालक्ष्मी व्यापार मंडल के बैनर तले। और इसमें समस्त हमारे जो व्यापारी हैं उन्होंने एकजुट होकर इस पावन पर्व को मनाया है और बहुत खुशी का माहौल है। और एक मैसेज भी है ये कि एक पर्व पर ये एक केवल एक समुदाय का नहीं है, अब ये सभी का एक पर्व बन के उभर रहा है। और इसी के साथ मैं जो है सबको शुभकामनाएं देता हूँ।
लोहड़ी के इस महान पर्व पर जो पूरे विश्व में मनाया जाता है और बैसाखी के मतलब हमारा जो खालसा पंथ है उन्होंने ये स्टार्ट किया था। और ये जैसे क्रिश्चियन जो है 25 दिसंबर को बड़ा दिन मनाते हैं, हम जो है 13 जनवरी को बड़ा दिन मनाते हैं, क्योंकि 25 दिसंबर को जो बड़ा दिन होता है वो एक अंश मात्र होता है। और जो 13 जनवरी को जो हम अपना ये लोहड़ी का पर्व मनाते हैं, ये छाल मार के आता है। छाल मारने का मतलब होता है कि एकदम बड़ा दिन हो गया और जंप मार के आ गया।
वहीं बदायूं के कुंवरगंज में चेकिंग के दौरान पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी, जहां पर पुलिस ने 15.5 लाख कैश के साथ दो कार सवार को पकड़ा है। वहीं जब कार सवार दोनों अभियुक्तों से कैश के बारे में पूछा गया तो वो कुछ नहीं बता पाए। इसके बाद पुलिस ने दोनों अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया और जेल भेज दिया है।
जनपद बदायूं में आदर्श चुनाव आचार संहिता के दृष्टिगत जो बैरियर लगाए गए हैं, इसके अलावा भी अन्य जो हमारी 18 FST टीमें हैं वो लगातार चेक कर रही हैं। आज सायं जनपद बदायूं के कुंवरगांव थाना अंतर्गत FST और इंस्पेक्टर कुंवरगांव की टीम ने चेकिंग के दौरान एक वैगनआर से दो लोगों के पास से 15.5 लाख रुपए कैश बरामद किए हैं। इसका जब सोर्स उनसे पूछा गया तो वो संतोषजनक उत्तर देने में समर्थ नहीं रहे। इसको FST team और स्थानीय पुलिस के माध्यम से ट्रेजरी में इस कैश को जमा कराया गया है तथा विभिन्न विभागों से को सूचना दी गई है, उनसे परीक्षण करा करके अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
वहीं आगरा की सिकंदरा पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ के दौरान बदमाश के पैर में गोली लगी और शातिर बदमाश गंभीर रूप से घायल हो गया। इसके बाद पुलिस ने घायल बदमाश को अस्पताल में भर्ती कराया। वहीं पुलिस ने बदमाश के पास से तमंचा, कारतूस और मोटरसाइकिल बरामद की है।
सिकंदरा पुलिस ने यहाँ पर रामू सक्सेना नाम के व्यक्ति को पुलिस मुठभेड़ में गिरफ्तार किया है। रामू सक्सेना चोरी का वांछित चल रहा था, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार किया था और जब वो अस्पताल उसे ले जाया गया था तो वो वहाँ से फरार हो गया था। उसके बाद उसकी तलाश जारी थी और आज मुखबिर की सूचना पर यह मालूम चला कि वो इधर से गुजरने वाला है। इस पर सिकंदरा पुलिस ने घेराबंदी कर उसे रोकने का प्रयास किया, लेकिन उसने पुलिस पार्टी पर फायरिंग की। पुलिस ने आत्मरक्षार्थ फायरिंग की, जिसमें उसे एक गोली लगी है और उसे इलाज के लिए अस्पताल भेज दिया गया है और उसे गिरफ्तार किया गया है।
जौनपुर के शाहगंज के आजमगढ़ मार्ग के किनारे तिरपाल डालकर जिंदगी गुजर बसर करने वाले गरीब धरकार परिवार को सामाजिक संस्था ने खाद्यान्न, कंबल और गर्म कपड़े का वितरण किया है। तो जौनपुर से तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, जहां जरूरतमंदों के बीच कपड़े और कंबल बांटे गए हैं। ये जौनपुर के शाहगंज के आजमगढ़ मार्ग की तस्वीरें हैं, जहां पर तिरपाल डालकर जिंदगी गुजर बसर करने वाले गरीब धरकार परिवार को सामाजिक संस्था ने खाद्यान्न, कंबल और गर्म कपड़ों का उनके बीच वितरण किया है।
ये हर वर्ष संस्कार भारती शाहगंज मकर संक्रांति पर सामाजिक समरसता को स्थापित करने का एक प्रयास करती है। इससे पूर्व हम लोग कुम्हार बस्ती में गए थे कुम्हार परिवार का सम्मान करने। एक वर्ष पूर्व हम लोग वनराज पूजन करने गए थे डोमनापुर गांव में, वो मुसहर बस्ती जो पत्तल बनाते हैं उनका सम्मान करने गए थे। इस वर्ष संस्था ने ये निर्णय लिया धरकार बस्ती, ये धरकार बस्ती इसका जो बांस फोड़ भी ये समाज है, इनका सम्मान करने का विचार किया गया।
कितने परिवार को सम्मान किया गया है?
ये लगभग 20 परिवार का अभी ये जारी है।
रुद्रपुर विधानसभा चुनाव को लेकर उधम सिंह नगर पुलिस काफी अलर्ट मोड पर है। कानून व्यवस्था को कायम रखने में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ना चाहती। इसके लिए पुलिस लगातार चेकिंग अभियान चला रही है। इस कड़ी में पलभट्टा पुलिस ने 10 अवैध तमंचे, कारतूस, 10,000 की नकदी समेत 3 मोबाइल फोन बरामद किए हैं। इस मामले में पुलिस ने पति, पत्नी और एक अन्य को गिरफ्तार भी किया है। मामले का खुलासा करते हुए एसएसपी उधम सिंह नगर दिलीप सिंह कुंवर ने अपने कार्यालय पर पूरी जानकारी दी है।
पुलभट्टा पुलिस एसओ मैं अन्य कर्मचारियों के ये बड़ा नदेली पड़ता है यूपी बॉर्डर पर, वहाँ पर चेकिंग कर रहे थे तो हमारे पुलिस ने 10 तमंचे 10 तमंचे, जिसमें 3 हैं 12 बोर के और 7 हैं 315 बोर के। 22 कार्टेजेज हैं, जिसमें 14 हैं आपके 12 बोर के और 8 हैं 315 बोर के। इसमें 3 अभियुक्तों को पकड़ा गया है, जिसमें एक महिला है, 2 पुरुष हैं। महिला गीता देवी है, उसका पति राकेश कुमार है और इनका एक गाड़ी भी बरामद हुई है, इको कार है और इस इको कार का जो ड्राइवर है मतलूब खान, वो भी अरेस्ट हुआ है। इस प्रकार से 3 मुलजिम अरेस्ट हुए हैं और इस पिछले साल अभी तक ये जो ये सबसे बड़ा अभी तक खेप ये इस उधम सिंह नगर में बरामद हुई है।
चमोली में धारा 144 का उल्लंघन करने के मामले में कैबिनेट मंत्री धन सिंह रावत और बीजेपी जिलाध्यक्ष रघुवीर बिष्ट सहित 11 अन्य पर कई धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है। बीजेपी जिला कार्यालय में बिना अनुमति के बैठक करवाने के मामले में कांग्रेस संगठन ने जिला निर्वाचन अधिकारी से मामले की शिकायत की थी। ऋषिकेश में सोमेश्वर नगर अपर में फिर से तेंदुए की धमक होने लगी है, जिसकी वजह से क्षेत्र के निवासी दहशत में जीने को मजबूर हैं। वहीं तेंदुए की तस्वीरें सीसीटीवी कैमरे में भी कैद हो गई। क्षेत्र निवासियों ने वन विभाग के रेंज कार्यालय में ज्ञापन सौंपकर तेंदुओं को जल्द से जल्द पकड़ने की मांग की है। चेतावनी भी दी गई है कि अगर वन विभाग के अधिकारियों ने जल्द सक्रियता दिखाते हुए तेंदुओं को नहीं पकड़ा तो क्षेत्रीय निवासी वन विभाग के खिलाफ आंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे।
देखो, सूचना मिलने पे तो मतलब जो है कल जो है रात को ही टीम को भेज दिया गया था और आज जो है आप लोग सामने आए तो आपने बताया कि 11 बजे के लगभग आ रहा है, 3-4 बजे के बाद वो लौट रहा है। तो आज हम ये करेंगे पूरी टीम लेके मैं स्वयं भी जो है 10 बजे जो है वहाँ मौके पे पहुँच जाऊँगा, उसके अनुसार उसका अध्ययन कर लेंगे तो आगे की कार्रवाई तब शुरू कर दी जाएगी।
प्रॉब्लम सर ये है कि मैंने आज रात के टाइम की बात है, तो बेटी पड़ोसी वड़ोसी बैठे हुए थे, पड़ोसी ने बताया रात को कि ऐसे करके बात है, मैंने बाघ देखा है। तो मैंने अपने कैपेसिटी में कैमरे लगा रखे थे, कैमरे में चेक किया। कैमरे में चेक करने के बाद मैंने देखा कि वास्तव में ही बाघ था ये, और बाघ ऐसा बहुत बड़ा बाघ है कि रात भर वो वही रहा है। तो मैंने वन विभाग को अपने फ़ोटो वोटो भेजी है, तो वो वन विभाग वाले भी 8 बजे करीब आए हैं। 8 बजे उन्होंने बम फोड़ा, बम फोड़ के चले गए, उसके बाद वो नहीं आए बम के लिए।
Uttarakhand में कोरोना केस लगातार बढ़ रहे हैं, जिससे हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल केंद्र विश्वविद्यालय श्रीनगर में अध्ययनरत छात्र छात्राएं भी काफी खौफजदा हैं। यही वजह है कि अब छात्र विश्वविद्यालय प्रशासन से परीक्षाएं स्थगित करने की मांग कर रहे हैं। इसी कड़ी में कई छात्र विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक के कार्यालय पहुंचे और जमकर हंगामा किया है। तो लगातार बढ़ रहे कोरोना के केसेस के बीच अब छात्रों ने भी बिगुल फूंक दिया है। छात्रों का कहना है कि परीक्षाओं को स्थगित कराया जाए क्योंकि छात्र कोरोना संक्रमण से खौफजदा हैं।
कि कल शाम जैसी गढ़वाल विश्वविद्यालय के महिला छात्रावास में रहने वाली भागीरथी हॉस्टल में 4 लड़कियां, उनकी रिपोर्ट जैसे ही कोरोना पॉजिटिव हम लोगों के बीच ये सूचना पहुंची। आज हम लोग सब यहाँ पे हमारा छात्र संघ का पूरा प्रतिमंडल और आर्यन छात्र संगठन के लोग यहाँ पर आए हैं और हम लोगों की परीक्षा नियंत्रक से ये मांग थी कि जितने भी बीटेक और एमबीए में जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं वो स्थगित किए जाएं जब तक पूर्ण रूप से स्थिति साफ नहीं हो जाती है विश्वविद्यालय के भीतर। और एक बड़ा सवाल विश्वविद्यालय के पास हम लोगों का ये भी है कि महिला छात्रावास में छात्राएं किस तरीके से उनको प्रवेश दिया गया बिना RT-PCR report के। आज सभी छात्र छात्राएं हरिद्वार जिले से भी इस गढ़वाल विश्वविद्यालय के भीतर आ रहे हैं क्योंकि एग्जाम कुछ दिनों में होने वाले हैं।
तो इस कोरोना काल में जिस प्रकार से आप लोग देख रहे हैं कि किस प्रकार से कोरोना अपनी चपेट में छात्रों को ले रहा है, अपने चपेट में पूरे राज्य के लोगों को ले रहा है, तो हमारी मांगे, प्रमुख मांग ये है कि इस परिस्थिति में जो विश्वविद्यालय द्वारा परीक्षाएं कराई जा रही हैं वो परीक्षाएं तुरंत प्रभाव से स्थगित की जाएं। ये हमारी प्रमुख मांग है।
वहीं आने वाले विधानसभा चुनावों को लेकर ऋषिकेश में राजनीतिक गर्माहट काफी तेज हो गई है। इस बार राजनीति की आग को हवा देने वाले बीजेपी के वरिष्ठ नेता और पूर्व राज्य मंत्री भगत राम कोठारी हैं। उन्होंने बीजेपी हाईकमान पर ऋषिकेश विधानसभा क्षेत्र में स्थानीय चेहरे को तवज्जो नहीं देने का आरोप लगाया है। उनका साफ कहना है कि पैराशूट प्रत्याशियों की वजह से आज तक ऋषिकेश विधानसभा का विकास नहीं हो सका।
मांगे तो मैं आप लोगों को सबको बता ही चुका हूँ। मांगे ये रहेंगी कि भाई आज तक सन 73 के बाद जहाँ तक मेरे संज्ञान में है कोई लोकल विधायक नहीं हो पाया। स्थानीय विधायक का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अपने घर का दर्द अपने पेरेंट्स को होता है, अपने परिवार को होता है, अपने घर वाले को ही होता है। तो जो शहर का आदमी होगा उसी को यहाँ का दर्द पता होगा कि यहाँ क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए।
आप पार्टी से इस्तीफा भी नहीं देंगे और पार्टी से बगावत भी नहीं करेंगे, तो कैसे उनका आपको दर्द का एहसास होगा?
नहीं, आप लोगों के माध्यम से हो जाएगा कि जो आज की प्रेस है, आप तो चौथा स्तंभ है यार भारत का, इस देश के। अगर आप लोग नहीं इसको यहाँ तक पहुँचा सकते दिल्ली तक इन बातों को और देहरादून तक और कहीं भी नहीं पहुँचा पाएंगे तो फिर आप लोगों का भी तो अस्तित्व खतरे में है। फिर आप लोग तो माध्यम है ना, आप ही लोगों के माध्यम से तो सब कुछ हुआ करता था पहले, तो आज भी आप लोग उसी अपनी फॉर्म में लौट जाइए, ये अपने आप वहाँ तक पहुँच जाएगा दर्द कि यार सच में सच्चाई भी जिंदा रहनी चाहिए, सच्चाई मरनी नहीं चाहिए, सिर्फ मेरा इतना कहना है।
ऋषिकेश विधायक।
गदरपुर में लोहड़ी और मकर संक्रांति बड़े धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ मनाई गई। गदरपुर और दिनेशपुर क्षेत्र में कई स्थानों में बीती रात जलती आग के सामने पूजा अर्चना की गई। इस मौके पर आरती एसोसिएशन के अध्यक्ष सतीश ने कहा कि लोक पर्व लोहड़ी की सभी क्षेत्रवासियों को शुभकामना है और पंजाबी समाज में ये विशेष रूप से मनाया जाता है।
आपके माध्यम से पूरे Uttarakhand वासियों को मैं लोहड़ी की बहुत बहुत शुभकामना देता हूँ, मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामना देता हूँ, बधाई देता हूँ और भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि आदमी की जो समस्याएं हैं, मुसीबतें हैं और ये जो कोविड की महामारी है विश्व की, यह लोहड़ी की पवित्र अग्नि में जल के इन देश की सारी समस्याओं का उसमें नष्ट हो जाए और आम व्यक्ति की जीवन बहुत शुभकारी हो और हमारे हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री जिस दिशा में लेके जाना चाहते हैं, जो उनका उद्देश्य है, उसमें उद्देश्य की प्राप्ति होनी चाहिए और आम जनता खुशहाल होनी चाहिए। मैं इस पावन पवित्र लोहड़ी के त्यौहार के माध्यम से मैं सभी को बहुत बहुत स्वस्थ जीवन की कामना करता हूँ।
मैं सबसे पहले आपके माध्यम से क्षेत्र की जनता को इस लोहड़ी के लोक पर्व की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। और ये आज हमारे गदरपुर में, मंडी में और इस क्षेत्र में बड़ी धूमधाम से मनाया गया और मनाया जा रहा है। ये रात भर बैंड बाजों के साथ मनाया जाएगा पर्व है। आज के दिन ये जो दुल्ला भट्टी वाला एक डकैत था, उसने हमारे ब्राह्मण समाज में उनकी बेटियों की आज के दिन शादी करी थी, उसी के उपलक्ष्य में ये लोक पर्व लोहड़ी के रूप में मनाया जाता है।
नए बच्चों की।
हाँ जी, हाँ जी। ये दिन में जो घर पे नई बहुएं आती हैं और जो बच्चे होते हैं उनकी खुशी में उनका ये पहला पर्व होता है, इसीलिए बड़ी धूमधाम से ये खुशी से मनाया जाता है।
पूर्व आईएएस और पौड़ी विधानसभा सीट से कांग्रेस पार्टी के दावेदार सुंदरलाल मुआल ने आने वाले विधानसभा चुनाव में एकजुट होकर जीत हासिल कर प्रदेश में सरकार बनाने की बात कही है। उन्होंने कहा कि वो लंबे समय से कांग्रेस पार्टी के लिए कार्य कर रहे हैं और इस बार पौड़ी विधानसभा सीट से दावेदारी भी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर पार्टी उन पर विश्वास जताते हुए टिकट देती है तो पहाड़ के विकास के लिए उनके पास बहुत से प्लान हैं।
ऐसा है, मैंने क्षेत्र का बहुत भ्रमण कर लिया है। इस क्षेत्र में मैं पिछले 4-5 दिन से लगातार क्षेत्र में भ्रमण कर रहा हूँ। कोट ब्लॉक का हमने भ्रमण किया, कलजीखाल ब्लॉक का भ्रमण किया, कई गांवों में गए, कस्बों में जनसभाएं की हैं और लोग बहुत परेशान हैं इस सरकार से। कितनी महंगाई हो गई, गैस की जो है कीमतें जो है 960 रुपये सिलेंडर हो गया है, पेट्रोल अब बम्बई वगैरह शहरों में तो 116 रुपये लीटर हो गया है, यहाँ हमारे पौड़ी में 105 106 रुपये लीटर चल रहा है, डीजल 100 रुपये पर पहुँच गया है।
और हम आपको मोटी बात बता दें, जब कांग्रेस के शासन में जब 50 रुपये पेट्रोल था, 50 रुपये लीटर, डीजल 40 रुपये लीटर था, उस समय जो है भाजपा गवर्नमेंट के लोग, भाजपा के लोग बड़े हो हल्ला करते थे कि कांग्रेस में इतनी महंगाई हो गई, इतनी महंगाई। हमारा सिलेंडर का जो है गैस सिलेंडर उस समय 300, 250, 300 में मिलता था, आज 960 रुपये सिलेंडर है। कहाँ से लोग, आप उज्ज्वला योजना चलाते रहिए, आप सिलेंडर दे दिए, गैस कहाँ से भरेंगे लोग? पैसा कहाँ है लोगों के पास गैस सिलेंडर भरने के लिए? आप तमाम योजनाएं करते रहे, जब तक लोगों के पास पैसा नहीं होगा, उनकी हालत में आर्थिक स्थिति में सुधार नहीं होगा, तब तक हाहाकार मचा हुआ चारों तरफ महंगाई, सब्जी नहीं खरीद सकते। 200 लीटर सरसों का तेल हो रखा है और रिफाइंड ऑयल इतना महंगा हो गया है, और खाद्य पदार्थ तमाम दालें जो है 200 रुपये से किलो से कम नहीं है कोई। तो ऐसी स्थिति में आप क्या समझते हैं कि लोगों में असंतोष पैदा नहीं होगा सरकार के प्रति? लोगों में बहुत असंतोष है और परिवर्तन होना है इस समय। सरकार को चेंज करेंगे, भाजपा सरकार को यहाँ से हटाएंगे और कांग्रेस की सरकार लाएंगे।
हरिद्वार की भगवानपुर विधानसभा एक ऐसी विधानसभा है जिस पर पिछले 15 सालों से राकेश परिवार का दबदबा है। 2007 में स्वर्गीय सुरेंद्र राकेश बीएसपी से विधायक बने। 2012 में दोबारा स्वर्गीय सुरेंद्र राकेश बीएसपी से विधायक बने। 2015 में उनके देहांत के बाद उनकी पत्नी ममता राकेश कांग्रेस से चुनाव लड़ी और उपचुनाव में जीत गई। 2017 में राकेश परिवार में दरार पड़ गई। सुरेंद्र राकेश के छोटे भाई सुबोध राकेश बीजेपी में शामिल हुए और वो बीजेपी से 2017 में चुनाव लड़े, लेकिन सुरेंद्र राकेश की पत्नी ममता राकेश ने 2017 में सुबोध राकेश को हरा दिया। आज फिर 2022 में राकेश परिवार आमने सामने है। सुबोध राकेश ने बीएसपी का दामन थामा और हाथी की सवारी की। वहीं ममता राकेश इस बार फिर कांग्रेस से अपनी किस्मत आजमा रही हैं। इस मुद्दे को लेकर News World India की टीम ने भगवानपुर का चुनावी माहौल जानने की कोशिश की। इस दौरान क्या कुछ कहा भगवानपुर की जनता ने, जरा इसको सुनिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India. मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अजीम। Uttarakhand में राजनीतिक पारा चढ़ा हुआ है। हालांकि सर्दी बहुत है, लेकिन राजनीतिक पारा बहुत ज़्यादा चढ़ा हुआ है। आज हम भगवानपुर विधानसभा में आए हैं। यहाँ जानेंगे कि माहौल क्या है। भगवानपुर विधानसभा एक ऐसी विधानसभा है जहाँ पर कई योजनाओं से राकेश परिवार का दबदबा है। 2017 में राकेश परिवार के ही दो सदस्य ममता राकेश और सुबोध राकेश बीजेपी और कांग्रेस से आमने सामने हुए, लेकिन ममता राकेश को विजय मिली, सुबोध राकेश को हार का सामना करना पड़ा। 2022 में सुबोध राकेश ने पार्टी बदल दी है और वो बसपा से अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। उनके प्रति क्या माहौल है जनता में, सुबोध राकेश या ममता राकेश, इस बार जनता किसे यहाँ से जिताएगी, बात करेंगे। अभी हम सिरचंदी गांव में हैं, यहाँ के हमारे साथ हैं प्रधान जी, क्या कहेंगे, किस तरह का माहौल है यहाँ पर,
देखिए, माहौल तो पिछले विधानसभा में यहाँ पे कुछ और था, विधायक ममता राकेश को लोगों ने सपोर्ट करा, वोट दिए, लेकिन इस बार पूरा का पूरा मामला यहाँ पे भगवानपुर विधानसभा में बदल चुका है। इस बार लोग यहाँ परिवर्तन करने की तैयारी में लग रहे हैं, तो एक तरफा यहाँ से तो पूरा का पूरा मामला सुबोध राकेश जी का बन रहा है। विधायक
मुद्दे क्या हैं लोगों के मुद्दे इस बार?
मुद्दे ज़्यादातर तो विकास के ही मुद्दे हैं। विकास किसी गांव में जाके देख लो आप, नहीं हुआ, ज़्यादातर गांव ऐसे ही है। और रही बात, बसपा से आए हैं अब सुबोध राकेश जी, बसपा या कोई अन्य पार्टी उससे तो हमें कोई मतलब है, मतलब सुबोध राकेश जी से हम साथ उनके हैं। और वो विकास जी जी।
सुबोध राकेश के साथ है। क्या कहना चाहेंगे, किसके पक्ष में माहौल है, क्यों?
सुबोध राकेश, सुबोध राकेश, बस एज ए सुबोध
यहाँ से 7 साल से विधायक हैं ममता राकेश जी, उन्होंने काफ़ी विकास कार्य कराए हैं, उनको
का चंद लोगों के यहाँ आना जाना है, उसके अलावा किसी और से मिलना पसंद नहीं करती, इसलिए लोग बाग चाह रहे हैं कि किसी और को आजमाया जाए।
तो किसके पक्ष में माहौल है इस बार?
सुबोध राकेश।
सुबोध राकेश। इनका कहना है कि सुबोध राकेश के पक्ष में माहौल है। कुछ लोग और मौजूद है। क्या नाम है भाई जी आपका?
मोहम्मद शमशाद।
शमशाद जी, माहौल क्या है इस बार,
माहौल सुबोध राकेश, सिर्फ और सिर्फ सुबोध।
मुद्दे क्या हैं?
मुद्दे ये कि काम के
क्या आपकी विधायक ने काम नहीं किया?
काम ममता नहीं, किसी का कोई काम नहीं किया। और ये सुबोध राकेश विधायक ना हो तो भी काम किया है लोगों के।
विधायक ममता राकेश जो हैं, सुबोध राकेश ने काम किया है। क्या नाम है आपका? बताइए, आप बताइए, माहौल क्या है,
माहौल सुबोध राकेश जी का है
क्यों
कि ममता राकेश जी ने काम विकास यहाँ हमारे गांव में कम किया, इसलिए।
ममता राकेश ने विकास नहीं किया सिरचंदी गांव में? आपका क्या नाम है?
लोकेश, लोकेश जी, ममता
लोकेश जी, किसने किसको सपोर्ट करेंगे?
सुबोध को करेंगे।
सुबोध जी, सुबोध जी, ज़्यादातर कहना सुबोध। आप किसको सपोर्ट करेंगे,
जी सबोध को करेंगे जी।
क्यों, क्या सुबोध को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं?
जी सबोध को इसलिए कर रहे हैं कि वो बगैर विधायक रहे तो वो भी उसके पास गए, उसने वो काम किया, और विधायक रहे तो उसने ममता राकेश ने वो काम नहीं किया।
सुबोध राकेश ने विधायक रहते हुए भी, विधायक ना रहते हुए भी लोगों के काम कराए। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम रजनीश कुमार है।
इस बार किसका माहौल देख रहे हैं यहाँ?
माहौल मैं देख रहा हूँ पंजे का,
पंजे का। ये शख्स मिले हैं, कह रहे हैं पंजे का। क्यों ममता राकेश को क्यों सपोर्ट करेंगे?
ममता राकेश, इसलिए क्योंकि Uttarakhand के अंदर 7 साल या 5 साल में कहीं किसी का मरना हो जीना हो, ममता राकेश एकदम तुरंत पहुंचती है।
सुबोध राकेश जी नहीं जाते?
जाते हैं, वो भी जाते हैं, लेकिन ममता राकेश ज़्यादा ध्यान रखती है।
ममता राकेश सभी के दुख सुख में जाती है, इनका साफ तौर से कहना है। आपका क्या नाम है?
रामदयाल है जी।
रामदयाल जी, किसे सपोर्ट करेंगे इस बार, क्या माहौल है?
सुबोध राकेश को जी।
सुबोध राकेश को।
आपका क्या नाम है भाई?
मेरा नाम है जी उस्मान।
उस्मान जी, माहौल किसके पक्ष में है भगवानपुर का इस बार?
वो तो सबोध राकेश के मैं जी, लेकिन मेरे प्रधान जी जहाँ कहेंगे मैं वहाँ वोट दूंगा जी। हाँ, प्रधान जी का ना कुएं में गिर जा तो कुएं में गिर जाऊँगा जी मैं।
प्रधान जी के कहने से। अच्छा, तो आप प्रधान जी के सपोर्टर हैं, ठीक है।
बिल्कुल जी, हाँ जी।
आपका क्या नाम भाई?
मेरा नाम आसिफ है जी।
किसका माहौल है इस बार भगवानपुर में?
सुबोध राकेश।
तो आप देख सकते हैं कि मिली जुली प्रकृति आ रही है। एक शख्स हमें यहाँ पर मिले हैं जो ममता राकेश के सपोर्टर हैं, इनसे दोबारा बात करते हैं। ममता राकेश को क्या पसंद आया काम आपको?
सर मुझे ममता राकेश का एक पसंद आया कि उनका उठना और बैठना और गाँव में आना और जाना उनका बहुत अच्छा लगा मुझे। गरीब पार्टी में अच्छा लगता है मुझे।
वैसे अगर गांव में घूमना जी मोहम्मद मुजम्मिल है
आपका क्या नाम है? हाँ, मुझे मिल भाई, किसे माहौल किसके पक्ष में देख रहे हैं इस बार?
जी, जो विकास कराएगा, जिसने बगैर विधायक रहते हुए भी काम कराया हमारा सुबोध राकेश। अगर आप फिलहाल गांव में जाओगे अंदर तो पानी और कीचड़ के अलावा कुछ नहीं मिलने का, सड़कों में खड्डे मिलेंगे, विकास बिल्कुल नहीं मिलने का। 7 साल हो गए जी यही ज़िंदगी जी रहे।
7 साल से विकास नहीं हुआ। इन लोगों का यह कहना कि ममता राकेश विधायक जो हैं 7 साल से विधायक हैं और लेकिन सिरचंदी में कोई विकास नहीं हुआ। आगे दूसरे गांव में देखेंगे कि माहौल क्या है।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।